हेलो गाइस तो आज हम लोग रिव्यू देखने वाले हैं इस बुक का और ये Physical chemistry का सबसे बेस्ट बुक में माना जाता है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला जो पार्ट हम लोग देखते हैं इंडेक्स, और इंडेक्स की खासियत क्या है कि इसमें सभी चैप्टर्स दिए हुए हैं, that is mole equivalent अलग अलग करके दिए हुए हैं, थर्मोडायनामिक्स, थर्मोकेमिस्ट्री, ये सब सारे अलग अलग करके हैं, केमिकल, आयनिक अलग। और इसकी खासियत देखो कि यहाँ पर न्यूक्लियर केमिस्ट्री भी दिए हुए हैं जो कि एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की जो भी बच्चे तैयारी करते हैं वो टॉपिक पढ़ते जरूर है। इस बुक का सबसे बेस्ट देखो खासियत क्या है कि इस बुक में हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि बहुत सारे जो क्वेश्चन हैं वो टॉपिक वाइज दिए हुए हैं, जैसे ये एटॉमिक मास के हैं, मॉलिकुलर मास के हैं, इस तरीके से टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चंस का एक अच्छा खासा कलेक्शन मिलेगा। और पहला ही टॉपिक में आपको 150 क्वेश्चंस के आसपास मिलेंगे जिसके आंसर्स भी यहाँ पर दिए हुए हैं और एरर फ्री ऑलमोस्ट आंसर हैं इसके। फिर आपको यहाँ पर सेक्शन बी में इस तरीके से एडवांस के क्वेश्चन मिल जाएंगे जहाँ पर मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन हैं। फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन है। फिर यहाँ से आगे निकलने पर हमें देखो यहाँ पर क्या मिलता है, मोर देन वन करेक्ट। और जो एडवांस का जो पैटर्न है उसमें ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जैसे यहाँ पर एसर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस हो गए, फिर इसके बाद में आपको मैच the following वाले क्वेश्चंस मिलेंगे। फिर यहाँ पर उसके बाद में आपको यहाँ पर बहुत सारे इंटीजर टाइप के क्वेश्चन, देखो ये फोर डिजिट इंटीजर है, फिर उसके बाद में ये सिंगल डिजिट इंटीजर है। तो जो, जो एडवांस के जो पेपर, अ, पैटर्न होते हैं उसी तरीके के सारे क्वेश्चन है, सबका आंसर। इस बुक में डिमेरिट बस ये यही कह सकते हो कि इसमें क्या है, उसका हिंट एंड सॉल्यूशन नहीं है, तो कभी-कभी जो बच्चे को उलझाते हैं, और इसमें अगर है कि कोई टीचर अगर सपोर्टिव मिल जाए तो बच्चे के लिए ये एक बुक वरदान हो सकता है। और Physical chemistry का ये स्टैंडर्ड बुक में आता है।